तारीखें आती हैं और तारीखें चली जाती हैं, लेकिन कुछ तारीखें ऐसी होती हैं जो हमेशा हमेशा के लिए इतिहास में दर्ज हो जाती हैं। ग्यारह सितंबर दुनिया के लिए एक ऐसी ही तारीख है, क्योंकि आज ही के दिन दो बड़ी घटनाएं हुई थी। पहली घटना आज से एक सौ सत्ताईस वर्ष पहले अठारह सौ तिरानवे में हुई थी, जब Swami Vivekananda ने अमेरिका के Chicago शहर में हो रहे विश्व धर्म संसद में अपना भाषण दिया था। ये वो भाषण है जिसने पूरी दुनिया के सामने भारत की एक बहुत मजबूत छवि को पेश किया था। दूसरी घटना उन्नीस साल पहले वर्ष दो हज़ार एक में हुई थी, जब न्यूयॉर्क के वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पर आतंकवादी हमला हुआ था, जिसमें लगभग तीन हज़ार लोग मारे गए थे। हालांकि यह भी विडंबना है कि लोग इस आतंकवादी हमले को तो याद करते हैं, लेकिन कोई भी वर्ष अठारह सौ अठारह सौ तिरानवे के नाइन इलेवन को याद नहीं करता। सच यह है कि अगर दुनिया ने ग्यारह सितंबर अठारह सौ तिरानवे की उस घटना के महत्व को समझ लिया होता तो ग्यारह सितंबर दो हज़ार एक जैसी घटना हुई ही ना होती। विश्व धर्म संसद में अपने भाषण की शुरुआत में जैसे ही Swami Vivekananda ने कहा, sisters and brothers of America, यानी मेरे अमेरिकी भाइयों और बहनों, उनके इन शब्दों को सुनकर वहां मौजूद सात हजार लोगों ने करीब दो मिनट तक खड़े होकर लगातार तालियां बजाई बिना रुके और उनका अभिवादन किया। सिर्फ तीस साल की उम्र में एक सन्यासी ने दुनिया को हिंदुत्व के नजरिए से भाईचारे का पाठ पढ़ाया था। आज आपको जानना चाहिए आखिर भारत के सन्यासी ने ऐसा क्या कहा था जिससे पूरी दुनिया उस समय मंत्रमुग्ध हो गई थी। Swami Vivekananda ने विश्व धर्म संसद में सबसे आखिर में अपना भाषण दिया था। वो आखिरी स्पीकर थे। वो जब भाषण देने के लिए उठे तो कुछ देर के लिए शांत खड़े रहे। फिर उन्होंने अपने भाषण की शुरुआत मेरे अमेरिकी भाइयों और बहनों से की। उन्होंने अपने धर्म का जिक्र करते हुए कहा, वो एक ऐसे धर्म से हैं जिसने दुनिया को सहनशीलता और सबको स्वीकार करने का पाठ पढ़ाया है। उन्होंने विश्व के सभी धर्मों को सत्य के रूप में स्वीकार करने की बात कही। भारत का जिक्र करते हुए उन्होंने कहा कि उन्हें गर्व है कि वो एक ऐसे देश से आते हैं जिसने इस पृथ्वी के सारे देशों और धर्मों के परेशान और सताए हुए लोगों को अपने यहां शरण दी है। एक सौ सत्ताईस साल पहले Swami Vivekananda ने सांप्रदायिकता और कट्टरता के प्रति भी दुनिया को आगाह किया था उस जमाने में, और कहा था कि कितनी बार ये धरती खून से लाल हुई है, कितनी ही सभ्यताओं का विनाश हुआ है और न जाने कितने देश नष्ट हुए हैं। अगर ये भयानक राक्षस नहीं होते तो आज मानव समाज कहीं ज्यादा उन्नत होता, ऐसा उन्होंने कहा था। Swami Vivekananda ने देश के लिए एक आदर्श स्थापित किया था। देश को आज भी विवेकानंद के कुछ विचारों से बहुत मदद मिल सकती है। जैसे Swami Vivekananda भारत के सबसे प्रतिभाशाली आध्यात्मिक शिक्षकों में से एक थे। उन्होंने पश्चिमी देशों को पूरब के दर्शन के बारे में बताया था। वो खुद बहुत बड़े ज्ञानी थे, लेकिन वो जीवन भर ज्ञान की खोज करते रहे। कोरोना के संकट काल में शायद आपको भी अपना जीवन मुश्किल लग रहा होगा, लेकिन ऐसे समय में ही आपका मस्तिष्क बड़े बदलावों के लिए तैयार होता है। हमेशा ध्यान रखिए, जो व्यक्ति जीवन में सीखना छोड़ देता है उसका जीवन वहीं ठहर जाता है और उसका विकास कभी नहीं हो पाता। इसलिए सीखना जारी रखिए।
Swami Vivekananda मानते थे जितना बड़ा संघर्ष होगा जीत उतनी ही शानदार होगी। एक समय हमारे देश में चीन की सेना को बहुत ताकतवर और शक्तिशाली माना जाता था, लेकिन लद्दाख में पिछले दस दिनों में भारतीय सेना को कई बड़ी कामयाबी मिली है। यानी भारत ने पहले चीन का घमंड तोड़ा, फिर खुद को कमजोर समझाने समझने के विचार से भी खुद ही आजादी पाली। इसलिए ये जीत भी भारत के लिए बहुत शानदार होगी। Swami Vivekananda ने एक बात और कही थी, उठो, जागो और तब तक नहीं रुको जब तक लक्ष्य की प्राप्ति ना हो जाए। इस समय हमारा देश आत्मनिर्भर बनने के रास्ते पर आगे बढ़ चुका है। इस लक्ष्य तक पहुंचने का रास्ता मुश्किल है। हालांकि देश के एक सौ सैंतीस करोड़ लोग अगर अपने इरादों को मजबूत बनाए रखें तो आत्मनिर्भर भारत का लक्ष्य असंभव नहीं है। और सबसे बड़ी बात, Swami Vivekananda सन्यासी होने के साथ साथ एक बहुत अच्छे और शानदार कम्युनिकेटर थे। उन्होंने प्राचीन ग्रंथों की जटिल बातों को बहुत सहज और सरलता से सरलता के साथ अपने संदेश के जरिए पूरे दुनिया को समझाया। इसलिए उनके निधन के एक सौ अठारह वर्षों के बाद भी उनके विचार प्रासंगिक बने हुए हैं। इसलिए उनके बारे में आप जरूर पढ़िए।
Presenting Zee News app available on Google Play and App Store. Download it now.